Yes dear twelfth class students, हम इलेक्ट्रिक फील्ड पर थ्योरी समझ चुके हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होती है, उसकी यूनिट क्या होती है। हमने किसी पॉइंट चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालना सीखा। हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है वो सिखा चुके हैं। इलेक्ट्रिक डाइपोल के कारण एक्सियल पोजीशन और इक्वेटोरियल पोजीशन पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी ये कर चुके हैं। All this are in theoretical way. अब कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चनों से अप्रोच बनाने की कोशिश करूंगा और साथ ही साथ आपको इसके बाद वाले वीडियो लेक्चर में मैं आपको electric field due to continuous distribution of charges के भी दो तीन डेरिवेशंस करवाऊंगा। तो I hope so समझ रहे हैं अपने को क्या करना है। देखें, मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन लिख रखा है आप लोगों का। यहाँ पर दो पॉइंट है, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है। पॉइंट ए पे प्लस वन माइक्रोकुलाम का चार्ज है और जो पॉइंट बी है उस पर माइनस टू माइक्रोकुलाम का चार्ज है। हमको इस जो लाइन है इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो 20 सेंटीमीटर है। इसके सेंटर पॉइंट, सेंटर पॉइंट को आप सी कह दीजिए, इस सेंटर पॉइंट सी पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है। अब एक एक के कारण निकालेंगे और डायरेक्शन को भी ध्यान देंगे। यहां से प्लस वन माइक्रोकुलाम से पॉइंट सी की दूरी कितनी है, 10 सेंटीमीटर। इसी प्रकार पॉइंट बी से सी की दूरी कितनी है, 10 सेंटीमीटर। अब और ध्यान से देखें आप, जो प्लस होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किधर लगाता है, आउटवर्ड, और जो माइनस होता है वो भी क्या करेगा, अंदर की ओर खींचेगा। ध्यान से देखें, दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड एक ही डायरेक्शन में, प्लस वन माइक्रोकुलाम भी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किधर लगा रहा है, पॉजिटिव एक्स की तरफ, माइनस टू माइक्रोकुलाम भी कर रहा है पॉजिटिव एक्स की तरफ। दोनों की इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आपस में ऐड होगी। हम दोनों के लिए अलग-अलग इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालेंगे। मान लिया प्लस वन माइक्रोकुलाम के लिए कि electric field intensity E one है, माइनस टू माइक्रोकुलाम की electric field intensity E two है। हम ई वन और ई टू दोनों अलग-अलग पता करेंगे। Electric field intensity E one कितनी आएगी आपकी, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट, पहले कांस्टेंट लिखते हैं के, के किसको कहते हैं याद है ना, one upon four pi epsilon naught K, मैं रिपीट नहीं करूंगा बार बार। तो ये डायलेक्ट्रिक, अ, हमारा कांस्टेंट है, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट नहीं, sorry, one upon four pi epsilon naught. दोनों वैक्यूम में रखे हैं चार्जेस, और वहां पे चार्ज कितना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बराबर होता है के क्यू बाय डिस्टेंस, तो चार्ज कितना है वन माइक्रोकुलाम, तो माइक्रो मतलब होता है ten to the power minus six upon distance का स्क्वायर। तो डिस्टेंस कितनी है आपकी टेन सेंटीमीटर, कितनी है टेन सेंटीमीटर। तो टेन सेंटीमीटर को क्या लिख सकते हैं, टेन बाय, आप चाहो तो हंड्रेड लिख दो या ऐसा लिख दे ten into ten to the power minus two, ये मीटर बदल गया, इंटू क्या कर देंगे आप, स्क्वायर कर देंगे। ओके, अब किसके कारण निकालेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी? दूसरे के कारण। दूसरे के कारण कितनी होगी? दूसरा कौन है? माइनस टू माइक्रोकूलाम। तो के, और यहाँ पर आपको माइनस की वैल्यू नहीं रखनी है, आप ध्यान रखें electric field intensity vector quantity है और उसमें हम डायरेक्शन देखते हैं प्लस माइनस के कारण, माइनस की वैल्यू नहीं रखी जाएगी। टू माइक्रोकूलाम, तो two into ten to the power minus six upon, फिर डिस्टेंस वही है ten centimetre, ten into ten to the power minus two का होल स्क्वायर। लंबा कर दिया और छोटा कर सकता था इस क्वेश्चन को करते वक्त में। अब दोनों को क्या करना है, मुझे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालना है, तो नेट निकालते वक्त दोनों की डायरेक्शन देखो, दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है, अर्थात दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटियां सम होकर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी पता चलेगी। तो ऐड करने जाएंगे तो के कॉमन निकल जाएगा, ऊपर का ten to the power minus six निकल जाएगा, नीचे जो बचा उसको भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये है टेन की पावर माइनस वन, उसके ऊपर स्क्वायर है तो ten to power minus two नीचे भी है, ten to power minus two नीचे भी बचा है। तो हम पहले एक बार लिख देते हैं के ten to the one into ten to the power minus six upon नीचे क्या बचा है आपका टेन टू पावर माइनस वन, उसके ऊपर स्क्वायर तो टेन टू पावर क्या हो गया माइनस टू। ओके, फिर दूसरा प्लस के इंटू कितना आ जाएगा two into ten to the power minus six upon नीचे कितना होगा वही टेन टू पावर माइनस वन उसका स्क्वायर टेन टू पावर कितना हो जाएगा माइनस टू। जो कॉमन निकल सकता है निकाल ले, के कॉमन निकालेंगे, परंतु के की वैल्यू याद है nine into ten to the power nine, वो लिखी हमने, ब्रैकेट लगाएंगे हम लोग यहाँ पर। अब यहाँ क्या बचा, टेन टू पावर माइनस टू से ten to power minus six से कैंसिल हो चुका है, तो टेन टू पावर माइनस फोर, यहाँ पे भी क्या बचेगा ten to power minus four, तो हम उसको भी बाहर निकाल लेंगे बैक साइड पर। तो वन प्लस कितना बचेगा टू, और यहाँ आ जाएगा टेन रेस पावर माइनस फोर, कितना आएगा आपका ten to the power minus four बाहर हो गया। ये टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, थ्री इंटू नाइन कितना हो गया आपका three into nine twenty seven हो गया, into ten to the power, अब आपके पास बचेगा फाइव, कितना बचा टेन टू पावर फाइव। अगर इसको और पॉइंट वाले सिस्टम में लिखना चाहे तो two point seven into ten to the power six newton per coulomb, electric field intensity की यूनिट न्यूटन पर कूलाम। सो बहुत ही सिंपल है, हमको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किसी एक पॉइंट पे निकालनी हो तो हमें क्या करना चाहिए, हमें एक एक चार्ज के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी उसको निकालना है, फिर उन सब का क्या करना चाहिए, वेक्टर सम करना चाहिए। कौन सा सम करना चाहिए, वेक्टर सम। एक और क्वेश्चन लेते हैं जिससे शायद आपके और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। बीच में आप इसको नोट करने के लिए स्क्रीनशॉट की हेल्प ले सकते हो।
ये दूसरा क्वेश्चन है, इसमें मैंने दोनों चार्ज नेगेटिव लिए हैं और net electric field intensity centre पे पूछी हुई। अगर ये दोनों चार्ज बराबर वैल्यू के होते हैं तो net electric field intensity centre पे जीरो होती। समझाता हूं फिर से एक बार, क्या मैंने बोला कि दोनों चार्ज, जैसे ही वो माइनस फोर कूलाम का है और ये भी माइनस फोर कूलाम का है और सेंटर पे निकालते हैं तो जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इसके कारण ई वन इस तरफ होती लेफ्ट साइड, उतनी ही क्या होती इसकी त-, इसके कारण भी होती। Is it clear? Sorry, electric field intensity minus के कारण कहाँ होती है आपकी? माइनस के कारण इनवर्ड, इधर भी माइनस चार्ज इसके कारण भी क्या होगी इनवर्ड। तो ई वन और ई टू की वैल्यू बराबर होती क्योंकि चार्ज बराबर है, डिस्टेंस बराबर है, कांस्टेंट कांस्टेंट है दोनों तरफ सेम, तो बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या हो जाती है आपकी equal and opposite, equal and opposite, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या आ जाती जीरो आ जाती। परंतु इस क्वेश्चन में दोनों चार्ज इक्वल नहीं दिए गए हैं आपको, तो आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, आपको सेंटर पे निकालना है। ठीक है, ये टेन सेंटीमीटर है, ओके, मैं चाहता तो मीटर में देके इसको और इजी कर सकता था, पर सेंटीमीटर में ही अपने करना है क्योंकि चार्जेस के बीच की ज्यादा दूरी हम दिखाएंगे नहीं अभी। ओके, तो ये जो माइनस वाला है माइनस टू कूलाम, इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को मैंने ई वन कह दिया। चलो इधर वाले चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को क्या कहा ई टू। माइनस के हैं तो माइनस दोनों क्या करेगा, माइनस वाला इलेक्ट्रिक फील्ड को अंदर की ओर लेता है, तो ये माइनस टू कूलाम है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर की ओर होगी। इधर वाला माइनस फोर भी क्या करेगा, अपने में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी लाइंस को लेगा। फिर निकालते हम ई वन, ई वन कितना होगा, वही के, चार्ज कितना है माइनस टू माइक्रोकूलाम, परंतु माइनस नहीं रखना है, two into ten to the power minus six upon ten centimetre. Ten centimetre को मीटर में बदलेंगे तो वो होता है ten to the power minus one, metre में बदल गया है ना, और होल टू दी पावर क्या आ जाएगा टू, क्योंकि फॉर्मूला सिखा चुका हूं मैं आपको, कांस्टेंट चार्ज अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालना मतलब एक आगे कांस्टेंट लिखना है one upon four pi epsilon naught, फिर क्या लिखना है आपको यहाँ पर चार्ज की वैल्यू और नीचे डिस्टेंस का स्क्वायर, और सब एसआई में कन्वर्ट करके, ठीक है। और ई टू कितना होता आपका, ई टू बराबर कितना है आपका के, चार्ज कितना है four microcoulomb, four into ten to the power कितना हो जाएगा आपका minus six upon ten to the power minus one का स्क्वायर। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि कौन सी बड़ी वैल्यू है? देखा जाए, कंपेयर किया जाए तो E2 ज्यादा है क्योंकि चार्ज की वैल्यू ज्यादा है, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किधर बचेगी? आपके माइनस फोर कूलाम की तरफ। तो हमारी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी? E equal to E two minus E one. ध्यान दें आप लोग, क्यों? क्योंकि दोनों वेक्टर एक दूसरे के कैसे हैं? अपोजिट। के बाहर निकल गया, टेन की पावर, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ टेन टू पावर माइनस टू है, ऊपर टेन टू पावर माइनस सिक्स है, तो टेन टू पावर माइनस फोर बचेगा। केवल कितना बचेगा? Ten to the power minus four. Okay, तो यहाँ कितना बचा? टू, ओ सॉरी, अपन पहले ई टू लिख रहे हैं तो ई टू की वैल्यू में कितना आएगा? फोर बचेगा, और माइनस ई वन की वैल्यू कितनी है? ई वन की वैल्यू में टू बचा आपका, बाकी सब आपकी टेन की पावर हो चुकी। Two minus one, four minus two मतलब टू हो गया, तो टू के into ten to the power minus four. एक बार के की वैल्यू रख दी जाए, के की वैल्यू सबको पता है टू, तो टू रहेगा। के की वैल्यू है आपकी nine into ten to the power nine, और फिर आगे टेन टू दी पावर क्या करना है? माइनस फोर से मल्टीप्लाई करना है, तो two into ten to the power क्या बचेगा? फाइव न्यूटन पर कूलाम। क्या बचेगा आपका? न्यूटन पर coulomb. So it's a easy way to find out the net electric field. समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। अभी हम पॉइंट चार्ज पे बात कर रहे हैं, हमारा जो चार्ज है वो किसी एक पॉइंट पर रुका हुआ है, it is in rest on a same single point. चलिए तो आगे आपको बताएँगे हमारा कि जो चार्ज है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा तो क्या होगा, जब चार्ज हमारा क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा तो क्या होगा। चलिए अभी तो हम केवल चार्ज सिंगल पॉइंट पे उसके अलग-अलग केसेस कर रहे हैं, और आपको बहुत सारे केसेस मैंने फोर्स के उसमें भी पढ़ाए थे। जब मैं आपको फोर्स पढ़ा रहा था तब मैंने फोर्स के केस में भी आपको पढ़ाए हैं। अब मैंने एक ट्रायंगुलर वे में समझाए थे, कुछ पॉलीगोनल वे में समझाए थे आपको, तो मैं एक आधी पॉलीगोनल का फिर से डायग्राम लेता हूं आपको। आप याद करें कि इसमें का मैंने आपको क्वेश्चन दिए थे, मैं पिछले क्वेश्चंस, ये भी प्लस क्यू है, ये भी प्लस क्यू है, और ये सभी साइडें इक्वल है, ए ए ए। और अब आपको कहा गया है कि ये जो ट्रायंगल ए बी सी है, तो पॉइंट ए पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालो। क्या फाइंड आउट करना है? पॉइंट ए पे net electric field intensity find out करना है। थोड़ा सा सोचा जाए, आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाएँ, ठीक है ना। क्या दिमाग लगाना है आपको? ये जो प्लस क्यू है इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इस तरफ होगी, इसको आपने कहा ई वन, ठीक है। और माइनस क्यू के कारण इस तरफ होगी, इसको कहा माइनस क्यू नहीं है, सॉरी, ये भी प्लस क्यू है, तो इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी? ई टू, बाहर की ओर होगी, क्योंकि दोनों चार्ज कैसे हैं आपके? प्लस के। और इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो हर एक एंगल कितने का होगा आपका? हर एक एंगल सिक्सटी डिग्री का होगा, तो ये भी कितना होगा? सिक्सटी का। तो दोनों वेक्टरों के बीच का एंगल भी कितना हुआ? Sixty degree.
अब मैं पहले E1 निकाल के बता दूं कि E1 कितना है। E1 बराबर होगा K Q by A square. E2 कितना होगा आपका, वो होगा K Q by A square. अगर कहा जाए तो E1 और E2 आपस में इक्वल है। अब जिस बच्चे ने इलेवेंथ में बहुत मेहनत करी न्यूमेरिकल्स में, उसको पता है कि दो वेक्टर आपस में बराबर हैं, दो वेक्टर आपस में बराबर हैं और उनके बीच में एंगल 60 है, तो नेट वैल्यू कितनी आएगी? आपकी इलेवेंथ बिगड़ी हुई हो तो हम कुछ नहीं कर सकते। हमने उस रिजल्टेंट निकालने के फॉर्मूले की बात करते हैं, रिजल्टेंट वाला फॉर्मूला पढ़ा हुआ है ना आपने, अंडर रूट के अंदर A square plus B square plus two A B cos theta. याद आना चाहिए है ना, बार बार ऐसी जरूरत नहीं पड़नी चाहिए हमको। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो कितना हो जाएगा आपका r equal to under root के अंदर E1 का स्क्वायर, मतलब उसको E मान लो, दोनों आपस में इक्वल है तो E मान लिया, E square plus E square plus two E into E into cos sixty, cos sixty कितना होता है आपका वन बाय टू, टू से टू कट जाता है, तो ये भी E square, E square plus E square plus E square, तो वो हो जाता है रूट थ्री ई। कितना आता है रूट थ्री ई। तो जब भी दो वेक्टर आपस में इक्वल हो, मान लो दो वेक्टर है, आ, दो वेक्टर एक्स एक्स हैं, तो दोनों इक्वल है, दोनों के बीच का एंगल 60 है, तो नेट रिजल्टेंट कितना होगा रूट थ्री एक्स। याद रखें कई न्यूमेरिकलों में डायरेक्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में करने में काम देगा आपको। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी अब कितनी होगी, दोनों वेक्टर्स इक्वल है तो net electric field intensity E net कितनी हो जाएगी root three times of E, root three times of E, E कितना है आपका K Q by A square. तो वेरी इजी, यूनिट वही आएगी आपकी न्यूटन पर कूलाम। याद आ रहा है कहां से लाया यूनिट? अरे आपको सिखाया है दोस्तों, E इक्वल टू होता है F by Q, F by Q, तो वहां से हम ये लाए हैं, इजी हो गया होगा। अब यदि इसमें से एक चार्ज प्लस का मान लेता और एक चार्ज में क्या मान लेता, माइनस का मान लेता, तो पिक्चर में थोड़ा सा ट्विस्ट होता। देखते हैं अपन उसको भी समझते हैं। ये चार्ज हम माइनस का मान लें तो क्या होगा, देखें यदि, यदि ये चार्ज माइनस का है, यदि ये चार्ज माइनस का है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड को अपनी तरफ खींचेगा। ये इलेक्ट्रिक फील्ड को कहां लाएगा, अपनी ओर अंदर की ओर आएगी इसमें electric field lines. Is it clear? Line of force है किस पे, वो भी पॉजिटिव चार्ज पे। इलेक्ट्रिक फील्ड है क्या? ये फोर्स की दिशा बता रही है, किस पर लगने वाले फोर्स पे? यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज पर, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज पे। अब पॉजिटिव पर लगाना है तो माइनस वाला पॉजिटिव पे किधर लगाएगा? अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अब ध्यान दें, हमको E1 और E2 की वैल्यू तो हमने निकाल रखी थी, E1 की वैल्यू भी वही रहेगी, क्यों? क्योंकि चार्ज सेम है, डिस्टेंस सेम है। तो E1 कितना है? K Q by A square. E2 कितना है? K Q by A square. परंतु यहाँ देखने की बात क्या है कि दोनों के बीच का एंगल कितना है? 120 डिग्री। कितना है? 120। अब एक क्वेश्चन था इलेवेंथ क्लास में, यदि दो वेक्टर आपस में इक्वल हैं मैग्नीट्यूड में और उनके बीच में डायरेक्शन वन, 120 का है तो रिजल्टेंट भी उतना ही आता है। समझ में आया आपको? अगर दो वेक्टर P है, पहला वेक्टर भी P, दूसरा वेक्टर भी P और उनके बीच का एंगल 120 है तो रिजल्टेंट भी कितना आएगा? P। नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं, आ जाओ कक्षा ग्यारहवीं में। R equal to कितना होता है? ए स्क्वायर। तो A मतलब E स्क्वायर, B स्क्वायर वो भी क्या है आपका? E है, क्योंकि A और B आपस में दोनों वेक्टर बराबर है, plus two A B cos theta cos 120 degree. अब cos 120 की वैल्यू होती है माइनस वन बाई टू, कितनी होती है? माइनस हाफ। तो ये कितना हो जाएगा आपका? E square plus E square plus two E square minus one by two. कौन सा? माइनस वन बाई टू। तो ये टू से तो टू कटेगा, परंतु ये माइनस का ई स्क्वायर इस ई स्क्वायर को खा जाएगा। तो what will be there? Under root E square बचेगा। तो what will be there? Only E. तो रिजल्टेंट कितना आ रहा? ई के बराबर। और ई क्या है? बस ई वन और ई टू की वैल्यू है। हमने ई किसको कहा था याद है? ई वन और ई टू बराबर हैं इसलिए उसको ई कहा है। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी आएगी आपकी? ई नेट बराबर होगा के क्यू बाय ए स्क्वायर। तो I think ये सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आ रहे होंगे। एक मैंने आपको पिछले उसमें आपको, अ, क्वाड्रिलेटरल वाला करवाया था, सॉरी स्क्वायर वाले पे करवाया था, तो मैं एक स्क्वायर वाला भी आपको देता हूँ। देखिए दो वेक्टर्स आपस में इक्वल हों और उनके बीच में एंगल 60 हो तो रिजल्टेंट होता है root three times of any one. ठीक है, अगर 120 हो तो क्या होता है, दो वेक्टर आपस में इक्वल और उनके बीच का एंगल 120 तो रिजल्टेंट किसी एक के बराबर लिख दो क्योंकि दोनों आपस में बराबर हैं। अगर 90 हो, दोनों के बीच का एंगल क्या हो, 90 हो, तो वो रूट टू ई होता है। कितना होता है? रूट टू ई। अगर पहला भी ई वेक्टर है, दूसरा भी ई वेक्टर है, दोनों वेक्टर के बीच में एंगल 90 है तो रिजल्टेंट कितना आएगा? रूट टू ई। अभी देखते हैं अपन, समझते हैं।
चलिए एक हम स्क्वायर शेप पर चार्जेस को प्लेस कर देते हैं, ठीक है। ये भी ए है डिस्टेंस, ये डिस्टेंस भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है। अब यहाँ पर मेरा कोई प्लस क्यू चार्ज है, यहाँ मेरा प्लस क्यू चार्ज है और यहाँ पर भी प्लस क्यू चार्ज है। सभी दूर मैंने अभी प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है और मुझे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कौन से पॉइंट पे पता करना है, बी पॉइंट पे पता करना है। कौन से पॉइंट पे पता करना है, बी पॉइंट पे पता करना है। सिंपल है दोस्तों, आप पहले क्या निकालोगे, प्लस ए चार्ज के कारण, उसको क्या नाम दिया, ई वन, ओके। और क्या निकालोगे, सी पे रखे हुए चार्ज के कारण, उसको क्या कहोगे, ई टू। अब ये दोनों के कारण जो रिजल्टेंट होगी, देखो दिखती चीज है कि ई वन कितना है आपका, K Q by A square, E two कितना है आपका, K Q by A square. ये दिख रहा है आप लोगों को, और दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। तो रिजल्टेंट कहाँ आएगा, रिजल्टेंट बीचों बीच आएगा, ठीक है। अब ये जो रिजल्टेंट है, इस रिजल्टेंट को मैंने ई डैश कह दिया। क्या कह दिया, ई डैश, या ये कह सकता हूँ resultant of one and two, resultant of one and two. अभी मेरे पास ई वन और ई टू आपस में इक्वल है, तो मैंने उसको क्या मान लिया, ई। फिर चलिए हम कौन सी क्लास पे चलते हैं, eleventh. Resultant R equal to कितना था हमारे पास, अंडर रूट के अंदर A square plus B square plus two A B cos theta. तो मैं इसी के आधार पे बात करता हूं ना आपसे, आर इक्वल टू मतलब रिजल्टेंट ई, ई डैश जिसको मैंने कहा ई वन टू कह दो आप, E one two equal to E one, E one मतलब देखते हैं ई वन का स्क्वायर प्लस ई टू का square plus two E one E two cos ninety degree. अब कॉस नाइन्टी कितना होता है, जीरो, कॉस नाइन्टी जीरो होता है, जिसके कारण ये टर्म पूरा क्या हो जाएगा, खत्म। अब अंडर रूट के अंदर क्या बचेगा भैया, दो वेक्टर अगर एक दूसरे पे 90 पे होता है उसका रिजल्टेंट ही होता है अंडर रूट के अंदर A square plus B square, ध्यान रखें। तो ई वन मतलब ई स्क्वायर प्लस ये कितना होगा आपका, ई स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा root two E, root two E. मैं वही समझा रहा था आपको, ये कितना होगा आपका रूट टू ई। अभी पिक्चर और बाकी है भाई, पिक्चर बाकी है ना, ध्यान से देखते चलें। अभी ये प्लस क्यू चार्ज बाकी है, ये प्लस क्यू चार्ज भी क्या करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इस दिशा में लगाएगा। इसको मैंने कह दिया ई डी, क्या कह दिया, या ई थ्री, तीसरे चार्ज के कारण। तो ये जो ई थ्री है, ई थ्री वेक्टर है और ई वन टू वेक्टर है, दोनों एक ही दिशा में है, दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी, ओके। अगर मैं ई थ्री की बात करूं तो मेरा ई थ्री कितना है, पहले मैं ई थ्री पे बात कर लूं, ई थ्री कितना होगा, ई थ्री बराबर के चार्ज कितना है क्यू और डिस्टेंस वो होती है रूट टू ए किसी भी स्क्वायर के डायगोनल। अब ये तो बार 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 प्रैक्टिस जो बंदा करता है उसको सब याद होता है। रूट टू ए होती है, उसका क्या करेंगे अपन, स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा K Q by two A square. ये मेरा क्या आ चुका है E two, E three sorry, ये क्या है मेरा ई थ्री, तो ई थ्री आ चुकी है और ई वन टू आ चुका है। तो net electric field E net, E net कितना होगा, ई नेट होगा E one two plus E three, क्योंकि दोनों की डायरेक्शन क्या है आपकी सेम है। तो यहाँ ई वन टू कितना है आपका root two times of E, E क्या है आपका, ध्यान से देखो ई वन और ई टू की वैल्यू वो सेम है, K Q by A square plus आप क्या आएगा आपका K Q upon two A square, जो कॉमन निकल रहा है उसको कॉमन निकाल दें तो ई नेट निकालते बन जाएगा। ई नेट कितना आ जाएगा आपका फाइनली, कर ही देता हूं यार, ठीक है, K Q upon A square common निकल गया, root two plus one by two, इस प्रकार करके आप निकाल सकते हैं। इजी लगा? तो इस प्रकार से हमारे पास बहुत सारे केसेस हैं जिसमें हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालते हैं। एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन जो मैं आप लोगों को करवा चुका हूं, परंतु वो फोर्स के केस में करवाया था, अब मैं आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के केस में करवाता हूं। और उसमें मैंने बोला था मैं आपको शॉर्ट ट्रिक सिखाऊंगा, पर शायद वीडियो में बनाते बनाते भूल गया आपको शॉर्ट ट्रिक सिखाना, तो आज सिखा देता हूं, इस वीडियो में सिखा दूंगा। सो, देखें हम लोग यहाँ पर जो क्वेश्चन था आपको कुछ याद हो, मैंने यहाँ पर एक प्लस क्यू चार्ज रखा था और यहाँ से कुछ दूरी पर एक प्लस फोर क्यू चार्ज रखा था, याद है? और कहा था कि किस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फोर्स नहीं लगेगा, हम एक थर्ड चार्ज को रखें, थर्ड चार्ज को कहाँ रखें कि नेट फोर्स जीरो हो। ये क्वेश्चन आपको करवा चुका हूं भैया। नेट फोर्स कब जीरो होता है? जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो होती है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो है मतलब वहां पे फोर्स जीरो होगा। इलेक्ट्रिक फोर्स वहीं जीरो होता है जहां इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होती है, जीरो होती है। तो हमने उस डेरिवेशन में सीख लिया था कि वह पॉइंट कहाँ होता है। अगर दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं या दोनों नेगेटिव चार्ज हैं तो वो पॉइंट कहाँ आएगा, बीच में, दोनों चार्ज को जोड़ने वाली लाइन के बीच में। अगर एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव है तो वो क्या होगा, इस लाइन के बाहर, इधर या इधर, वो भी हमेशा स्मॉलर चार्ज की तरफ होता है। किधर होता है, स्मॉलर चार्ज। ठीक है, तो हमने बताया था कि इस डिस्टेंस को हम x मान लेते हैं और इस डिस्टेंस को क्या मान लेते हैं, r minus x मान लेते हैं।
अब हमको यहाँ पर क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो है। हमने माना कि इस एक्स दूरी पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो है, तो सीधी सीधी बात है कि मान लो इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी है ई वन, और इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी है ई टू। ई वन किसके कारण है, प्लस क्यू चार्ज के कारण। ई टू किसके कारण है, प्लस फोर क्यू चार्ज के कारण। तो पॉइंट जो आपने लिया है आपका नल पॉइंट है, इसको नल पॉइंट कह सकते हैं। तो जो नल पॉइंट है उस पर दोनों की इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या है, सेम है। ई वन इक्वल टू क्या है आपका, ई टू है। ई वन किसको कहते हैं बेटा, के चार्ज की वैल्यू क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर बराबर। यहाँ कितना आएगा, के चार्ज कितना है आपका फोर क्यू अपॉन डिस्टेंस कितनी है आपकी आर माइनस एक्स उसका स्क्वायर। अब बस इसको सॉल्व कर लें, क्यू से क्यू को काट दें, के से के को काट दें, याद आ जाए मैंने करवाया आप लोगों को। R minus x upon x का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना आया था फोर, फिर r minus r by x minus one का इक्वल टू मैंने बताया था प्लस माइनस क्या यूज कर लें टू, फिर आपका r by x equal to कितना आ गया था, इधर लाएंगे प्लस टू यूज करते हैं और उधर से एक आया तो प्लस वन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा थ्री, तो r equal to three x, तो एक्स इक्वल टू कितना आया था आर बाय थ्री। याद आ गया ये वाला, इसमें हमने करा था माइनस लिया था और उस माइनस की वैल्यू को हमने बताया था कि वो माइनस की वैल्यू बाहर जा रही है और बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो नहीं होगी। चलिए, तो ये हमारे पास वैल्यू आई थी। इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, इतना लंबा चौड़ा ना करें, किस पॉइंट पे जीरो होगी, तो ऐसे क्वेश्चनों में ध्यान दें, आपको लिखना होता है स्मॉलर चार्ज, ठीक है, Q small upon Q large plus Q small into दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस, और दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस अगर आपने आर मानी तो आर, एल मानी तो एल, जो भी है। अब अपन यहाँ रख के देखते हैं, क्यू स्मॉल कितना है आपका, Q root Q, okay, Q large कितना है आपका, फोर क्यू रूट के अंदर, फिर प्लस क्यू स्मॉल कितना है आपका, क्यू इंटू कितना आएगा आर, ओके। ये किसकी वैल्यू बता रहे हैं, एक्स की, कि आपका एक्स कितनी दूर होगा स्मॉल चार्ज से। और ये हमेशा दोनों ही केस में, दोनों प्लस के हो कि दोनों माइनस के हो कि एक प्लस का एक माइनस का, हमेशा ये नल पॉइंट आपको स्मॉलर चार्ज के पास ही मिलेगा, या तो बाहर होगा या अंदर होगा कंडीशंस के अकॉर्डिंग। यहाँ से रूट क्यू बाहर निकालेंगे हम, ऊपर वाला रूट क्यू नीचे वाले रूट क्यू से कैंसिल, तो ऊपर बचेगा वन, नीचे बचेगा रूट फोर मतलब टू, और यहाँ रूट वन मतलब वन, तो ये यहाँ से हो गया one by three into R equal to कितना आ गया एक्स, अर्थात एक्स इक्वल टू कितना आ गया आर बाय थ्री। जितना, जितनी हम उधर से मगजमारी करके आए उतना एक शॉर्ट ट्रिक के फॉर्मूले में हो जाता है। क्या होता है, under root Q small upon under root Q L plus under root Q S, मतलब दोनों यहाँ तो रूट में दोनों का सम है और ऊपर क्या है आपका क्यू स्मॉल है इंटू दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस। It's very short trick. चलिए एक और क्वेश्चन हम करते हैं जिसमें हम इसमें से एक को प्लस चार्ज का ले लेते हैं और एक को क्या करते हैं माइनस चार्ज का। ये वैल्यू वही है जो मैं आपको पहले भी करवा चुका हूं और ये फंडामेंटल वैल्यू से आपके एनसीईआरटी में इसी से समझाया गया है। आपके अधिकांश बुकों में इन्हीं वैल्यूज के आधार पर एक्सप्लेनेशन किया गया है। ये मेरे द्वारा कोई मन से वैल्यू नहीं रखी जा रही है, ये एनसीईआरटी और डिफरेंट बुक्स में जो वैल्यूज रखी है हम उन्हीं को कॉपी कर रहे हैं, जिससे कि आप बुक जब पढ़ो तो आपको ऐसा ना लगे कि यार ये हमारा पढ़ा हुआ नहीं है टॉपिक, वैल्यू भी आपको मैच करेगी बुक्स में। चलिए एक और लेते हैं हम लोग। हमने प्लस क्यू और माइनस नाइन क्यू का लिया था, क्या लिया था, प्लस क्यू रखा था और उससे कुछ दूरी पे क्या रखा था, माइनस नाइन क्यू। इसको मैं पहले शॉर्ट ट्रिक से करूंगा फिर लॉन्ग ट्रिक से करूंगा। ओके, अभी क्या किया था, पहले पूरा लंबा किया था सॉल्यूशन, उसके बाद मैंने बताई थी शॉर्ट ट्रिक ये है। अब पहले शॉर्ट ट्रिक फिर उसको लेंथी ट्रिक से करेंगे। जब भी दोनों चार्ज एक प्लस का और एक माइनस का, तो नल पॉइंट बीच में नहीं मिल सकता, नल पॉइंट बीच में नहीं मिल सकता। क्यों, फिर समझाऊंगा एक बार। क्योंकि अगर प्लस क्यू चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, क्योंकि प्लस है तो बाहर की ओर होगी और ये माइनस है तो इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर की ओर। ये जो प्लस है इसके कारण मान लो ई वन है और माइनस है उसके कारण क्या है ई टू है, तो दोनों की डायरेक्शन क्या हो गई, सेम हो गई, तो दोनों सम हो जाएगा। अब जब दोनों का सम होगा तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होगी, जीरो थोड़ी होगी। दो फिजिकल क्वांटिटियां जुड़ रही है तो जीरो नहीं होना है उन्होंने, तो ये नल पॉइंट सेंटर पे पॉसिबल नहीं है इस केस में। Is it clear? अब ये चीज भी मैंने आपको समझाई थी कि इसका नल पॉइंट किधर होता है, इसका जहां वह पॉइंट जिसपे नेट फोर्स जीरो हो जाए, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी उस पर जीरो होगी। तो ये जो नल पॉइंट है आपका, it will be near to smaller charge. कहां होगा आपका, स्मॉलर चार्ज के पास में। और इस डिस्टेंस को हमने कितना माना, एक्स। और ये डिस्टेंस को मैं अगर मान लूं लेट बुकों में इसको एल भी लिखते हैं, आर भी लिखते हैं, कुछ भी लिख दो दोस्तों, ठीक है, ये रही। अब नल पॉइंट एक्स कितनी दूरी पर होगा, मैं आपको क्लियर करूं, ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है आपको, एक्स इक्वल टू, पहले शॉर्ट ट्रिक है ना, आप अंडर रूट के अंदर Q small upon under root के अंदर क्यू लार्ज, माइनस आएगा यहां आप दोस्तों, ठीक है, क्यू स्मॉल इंटू कितना आ जाएगा आपका आर। तो क्यू स्मॉल कितना है आपका, क्यू रूट के अंदर क्यू अपॉन क्यू लार्ज कितना है आपका, फोर क्यू माइनस कितना आएगा आपका, that will be Q, okay, into कितना आ जाएगा आपका आर। आप रूट क्यू को निकाल दें बाहर तो क्या बचेगा आपका, that will be, it will be equal to one upon two minus one into कितना बचेगा आर, इट विल बी कितना होगा, एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका, बातों बातों में एक्स इक्वल टू आर आ जाएगा। अब इसको हम लॉन्ग मेथड से करेंगे। लॉन्ग मेथड क्या कहती है कि प्लस क्यू के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इधर है, इसको ई वन कहा, और माइनस खींचेगा तो उसके कारण इंटेंसिटी अंदर की ओर होगी ई टू। अब हम क्या करेंगे, बोलेंगे कि नल पॉइंट वह होता है जिसपे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होती है, जीरो होती है। तो आप नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालने के चक्कर में दौड़ेंगे, कहां पर, नल पॉइंट पे। तो नल पॉइंट पे तो दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटियां क्या है, सेम है, ठीक है, रख लेते हैं हम। तो ई वन कितना होगा, के क्यू अपॉन डिस्टेंस कितनी है एक्स, उसका स्क्वायर इक्वल टू, इसके कारण कितना होगा K nine Q upon R plus X का होल स्क्वायर। अब अगर आप देखेंगे तो के से के मर जाएगा, क्यू से क्यू मर जाएगा, तो R plus X upon X का होल स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा आपका नाइन, ठीक है। तो यहां से आ जाएगा R by X plus one equal to हो जाएगा थ्री, वो भी प्लस माइनस के साथ, किसके साथ, प्लस माइनस के साथ। तो अभी हम पहले प्लस ले लेते हैं, फिर एक बार माइनस ले लेंगे। तो R by X plus one equal to कितना आ जाएगा, प्लस थ्री, तो कितना आएगा आपका R by X equal to कितना हो जाएगा, इसको इधर लाते हैं तो कितना होगा आपका plus three minus one, plus three minus one, तो यहाँ से R by X equal to कितना हो जाएगा आपका, दैट विल बी टू। तो R equal to X equal to, sorry, X equal to कितना आ जाएगा आर बाय टू। तो ये हमको देखना है, ओके। इसको समझ गए, एक्स की डिस्टेंस आ गई आपके आर बाय टू, गुड। एक बड़ी फॉल्ट दिख रही है यहाँ, तो आर बाय टू है और यहाँ क्या आ गया आर, उसका कारण है मैंने गलती ढूंढी अभी। यहाँ पे क्या हुआ, मेरे हाथ गलती से लार्जर चार्ज कितना रखा गया है फोर क्यू, जबकि लार्जर चार्ज हमारा कितना है नाइन क्यू है। तो हम इसको जैसे यहाँ नाइन क्यू रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पर थ्री, थ्री माइनस वन बराबर कितना बचेगा टू। तो यहाँ पे भी कितनी आंसर आएगी आर बाय टू आएगा। एक्चुअली क्या पहला क्वेश्चन करा था तो उसका फोर क्यू याद रह गया, तो यहाँ पर अब यहाँ कितना हो चुका था नाइन क्यू। तो इस पूरे उसमें हमने क्या देखा कि नल पॉइंट कहाँ मिलेगा उसको ढूंढना सीख गए। बहुत इजी क्वेश्चंस आप लोगों को करवाए हैं जिसमें हम क्या सीख रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और उसके डायरेक्शन का महत्व, कैसे किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालेंगे, कितनी होगी, उसकी डायरेक्शन किधर होगी, वो भी अभी सब पॉइंट चार्ज के कारण। अब इस छोटे से वीडियो के बाद जो मेरा अगला वीडियो आ रहा है उसमें मैं आपको कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालना सिखाऊंगा, और कॉपी पेन साथ में लेकर बैठे हैं क्योंकि उसमें डेरिवेशंस बढ़े जाने वाले हैं। ओके, मैं बोर्ड पे से डायग्राम मिटा दूंगा तो आपको दिक्कत आएगी उसमें, इसलिए पहले से कॉपी पेन लेके बैठे और डायग्राम बनाते चले साथ में। Thank you.